अ, नमस्कार दोस्तों, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप लोग? क्या मेरी आवाज़ आप तक पहुँच रही है? ओके, आइए प्रारंभ करते हैं सेशन आपका आज के साथ। क्या है आज के सेशन बात करने के लिए? आ, एक जस्ट मिनट, इसको मैं इसको कर लूँ। ठीक है, ऑल ओके सर। चलिए आगे बढ़ेंगे दोस्तों, शुरुआत करेंगे आज के आर्टिकल्स की हम लोग। आज हमारे पास आर्टिकल में बात करने के लिए दोस्तों कुछ आर्टिकल्स आप दिख रहे हैं आपको ये। So today we have global turmoil. Important बात है, ग्लोबल इकोनॉमी में कुछ चल रहा है दोस्तों। अमेरिका के यील्ड कम हो गए हैं, अमेरिका में यील्ड रेट बहुत हाई हो गया है, इसका क्या असर होंगे कुल मिला के ग्लोबल इकोनॉमी के जो समय समस्याएँ हैं उस पर डिस्कशन होगा आपके संग इस आर्टिकल में। आ, दोस्तों The Hindu में एक आर्टिकल आया है, इसकी चर्चा होगी, ये भी The Hindu का है पहला वाला भी। India ready to host the Olympic Games, Bharat Olympic Games का आयोजन करने के लिए क्या तैयार है, इस पर एक, एक, एक डिबेट दी गई थी हिंदू के अंदर, तो उसको मैंने एक आर्टिकल फॉर्म में निकाला आपके लिए। तो The Hindu का आज का दोस्तों ये कॉटन कर्स, ये डाउन टू अर्थ में आया दोस्तों आज। कॉटन कर्स, कपास उगाने वाले जो किसान हैं हमारे नॉर्थ इंडिया के, आ, वो किस प्रकार स्विच कर रहे हैं अन्य क्रॉप्स की ओर, तो इसके क्या मायने हैं उसकी बात करेंगे आपके साथ। आ, बात होगी दोस्तों इंडियन एक्सप्रेस के आर्टिकल की, बाइडन पैराडिज्म, यानी कि अमेरिका जो वर्तमान संकट चल रहा है, अमेरिका में जो राष्ट्रपति हैं उनके क्या विचार हैं, इस पर बात करेंगे इस पर आपके साथ। अमेरिका की विदेश नीति बात करेंगे आपके साथ। और एक आर्टिकल होगा दोस्तों हमारे पास six interconnected risk tipping point, ये भी डाउन टू अर्थ का है दोस्तों आपके लिए, कि छह वो समस्याएं, यूएन की रिपोर्ट आई है, दुनिया बताया गया छह रिस्क है दुनिया में जो बिल्कुल अपने आप में टिपिंग पॉइंट पे पहुंच चुके हैं, यानी समस्या इतनी हो चुकी है, थोड़ा सा रिस्क और बढ़ा तो एक प्रलय या एक महामारी समस्या पैदा हो सकती है। जी हाँ, तो बात करेंगे इन पांचों के बारे में आपके साथ आज, डिस्कस करेंगे पांचों पर आपके साथ। उम्मीद कर रहा हूँ मेरी आवाज़ आवाज़ आप तक पहुंच रही है। हम प्रारंभ कर सकते हैं, सब लोग तैयार हैं? एक बार लाइक और शेयर कर दीजिए, नहीं किया अगर आपने अब तक तो। आ, दोस्त तबीयत कैसी है मेरी? तबीयत ठीक है, पहले से बेहतर है, शायद कल से आ, हम लोग क्लास प्रॉपर स्टार्ट कर पाएंगे। और एक जानकारी मैं देना चाहूँगा, सुबह अपनी नाइन थर्टी पर क्लास होगी कल, क्योंकि मेरा कल करंट क्लास नहीं है, सैटरडे है, वीकेंड है, तो कल आपके संग क्लास होगी इस चैनल पर लाइव अपनी यहाँ पर, ठीक है। और डिस्कशन करेंगे अपन पी आई बी थ्री सिक्सटी का दोस्तों ना, पी आई बी वाला सेशन चालू हो रहा है कल से अपना, तो पी आई बी चालू कर रहे हैं कल से हम लोग, P I B three sixty start होगा अपना सुबह साढ़े नौ बजे इस चैनल के ऊपर, ठीक है। चलिए, आपकी मांग थी लंबे समय से, पूरा करना था उसको। प्रारंभ करें जल्दी से हम लोग सेशन को अपने। चलिए, <clears throat> ओके दोस्तों, पहला आर्टिकल हमारे पास है वैश्विक स्तर पर जो टर्मोइल आया है, ग्लोबल टर्मोइल आया है या रिन्यूड रिस्क जो जोखिम दोबारा सामने आ गए हैं, उसमें क्या क्या मुश्किलें बनी हुई हैं। ये पढ़ते हैं आर्टिकल को आपके संग दोस्तों, आर्टिकल पढ़ने योग्य आर्टिकल है। <clears throat> ठीक है, तो यहाँ पर हम देखते हैं अभी कुछ दिनों पहले की बात है, छः अक्टूबर के आसपास की आरबीआई की जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है, हर दो महीने मीटिंग करती है ये मौद्रिक नीति समिति, दो महीने मीटिंग होती है हर महीने में। उन्होंने बताया था कि देश की इस साल जो ग्रोथ रहेगी साढ़े छः परसेंट रहने का अनुमान बताया था। उन्होंने कहा था कि जो 2023-24 का जो साल चल रहा है, इस साल जो ग्रोथ रेट रहेगी साढ़े छः परसेंट के आसपास रहेगी, ये कहना था छः अक्टूबर का। हालांकि इनका मानना था कि बहुत सारे रिस्क अभी भी चल रहे हैं अर्थव्यवस्थाओं में, चाहे वो यूक्रेन वॉर की बात कर रहे थे, यहाँ पर ही यूक्रेन वॉर चल रहा है, अभी भी इकोनॉमिक फ्रेगमेंटेशन बहुत ज़्यादा है अपने आप में, कहीं ना कहीं आर्थिक तनाव से गुजर रहे हैं देश, यहाँ पर वित्तीय बाज़ारों में संकट चल रहा है, देश का मानसून प्रॉपर नहीं आया है, आ, कहीं ना कहीं अपने आप में कई घरेलू मांग भी अभी तक नहीं उठ पाई है। तो कहीं ना कहीं कई कारण है कि भारत की ग्रोथ रेट साढ़े छः परसेंट रहने का अनुमान लगाया था किसने, हमारी आरबीआई ने। ये बात है छः अक्टूबर की, लेकिन जैसे ये जारी किया उन्होंने, उसके बाद हम देखते हैं हमास वाला वॉर चालू हो गया, हमास इसराइल वॉर चालू हो गया वहाँ पर। तो यहाँ पर राइटर कह रहा है जनाब कि आरबीआई जो कह रहा था, उसके बाद हम देखते हैं नई नई अस्थिरताएं और पैदा हो गई है मार्केट के अंदर, पिछले पंद्रह दिनों के अंदर बहुत कुछ बदल चुका है ग्लोबल मार्केट के अंदर। जी हाँ, तो यहाँ पर इसराइल हमास कॉन्फ्लिक्ट, इससे क्या हुआ दोस्तों, ये प्रारंभ हुआ जस्ट सात अक्टूबर से लॉन्च हो गया, छः अक्टूबर को हमारी पॉलिसी आई और सात अक्टूबर से विवाद हो गया। इसके बाद लगातार हम देखें यहाँ पर निर्मला जी लगातार कह रही हैं कि वैश्विक खाद्यान्न, ईंधन और फर्टिलाइजर सप्लाई आप बाधित हो रही हैं। तो थ्री एफ सब्सिडीज जो है हमारे यहाँ पर, फूड, फर्टिलाइजर और फ्यूल, ये तीनों बहुत ज़्यादा बढ़ रही हैं हमारे यहाँ पर, ये कहना है निर्मला जी का। यानी एक तरफ सब्सिडी का बोझ बढ़ रहा है सरकार के ऊपर, ये चिंता का विषय है हमारे लिए। और दूसरी बात कहीं ना कहीं वैश्विक तनाव बढ़ने से व्यापार भी कम हो सकता है भारत का। ठीक है, तो राइटर यहाँ बता रहा है कि भारत ईंधन बाहर से मंगाता है, उर्वरक बाहर से मंगाते हैं, हम लोग इंपोर्ट करते हैं बड़े स्केल पर। तो हमास वॉर के चलते या वॉर के चलते इनके प्राइस बढ़ेंगे दोस्तों, इनके प्राइस बढ़ रहे हैं, जिससे हमारी अर्थव्यवस्था को नुकसान हो सकता है। ठीक है, अगर सरकार, चुनाव का समय चूंकि सरकार नहीं चाहेगी कि महंगा ईंधन या महंगा उर्वरक लोगों तक पहुंचे, तो सरकार को हैवी सब्सिडी देनी पड़ेगी। यहाँ पर चुनाव का समय है, तो राइटर कह रहा है कि इलेक्शन का सीजन है इस समय चूंकि ये, तो किसानों को या उपभोक्ताओं को अधिक मूल्य ना चुकाने पड़े, सरकार ये प्रयास करेगी, उससे सरकार पर सब्सिडी का बोझ बढ़ सकता है, राइटर ये मानता है दोस्तों। ठीक बात है, अच्छी बात है, यहाँ पर आगे बढ़ेंगे फिर आपको। तो यहाँ पर अब आरबीआई की चिंता क्या है दोस्तों, इस समय आरबीआई ये देख रहा है कि अमेरिका में बॉन्ड यील्ड बहुत तेजी से बढ़ गया है। जी हाँ, सोलह साल के उच्चतम स्तर पर आ गया है वहां पर बॉन्ड यील्ड। जी हाँ, इस हफ्ते पाँच परसेंट के आसपास आ गया।
बॉन्ड यील्ड का बढ़ना मतलब अमेरिका में इंटरेस्ट रेट हाई हो जाना और यानी वहाँ से निवेश अब नहीं आएगा, वहाँ से निवेश नहीं आएगा, कहीं ना कहीं भारत को मुश्किलें होंगी यहाँ पर। तो अगर वहाँ से निवेश नहीं आता, इन्वेस्टमेंट नहीं आता भारत के अंदर, डॉलर नहीं आता है, तो मुश्किलें हमारे यहाँ बढ़ सकती हैं, हमारे यहाँ फाइनेंशियल क्राइसिस पैदा हो सकता है। जी हाँ, तो एक बड़ी समस्या क्या होगी, भारत में उधार चाहिए भारत सरकार को या आप हमारी कंपनी को निवेश चाहिए, वो नहीं मिलेगा हमको यहाँ पर। इसके अलावा एफडीआई तो नहीं आएगा, साथ ही साथ एफआईआई भी नहीं आएगा, शेयर बाजार में पैसा रखता है वो भी नहीं आएगा हमारे यहाँ पर, या शेयर जिन्होंने पैसा लगा रखा था शेयर बाजार वो निकाल के ले जाएंगे यहाँ से। एग्जैक्टली वही हुआ। तो शेयर बाजार में बिकवाली देखी गई बड़े स्केल पर और बहुत ज़्यादा तेज़ी से शेयर मार्केट में गिरावट आ गई। जुलाई के मुकाबले बहुत तेज़ी शेयर मार्केट गिरा है हमारा। कारण जिन्होंने पैसा लगाया था डॉलर यहाँ पर वो भी निकाल के चले गए भारत से बाहर यहाँ से। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं आपके साथ। तो यहाँ पर आरबीआई चिंतित है। आरबीआई का मानना है कि भारतीय अर्थव्यवस्था में संकट दिख रहा है इनको। हालांकि हमारे वित्त मंत्री का कहना है कि सब कुछ ठीक है, सब कुछ बढ़िया चल रहा है, अस्थिरताएं पहले भी आती रही हैं, लेकिन बड़े स्केल पर अर्थव्यवस्था अच्छा काम कर रही है हमारी। उनका मानना है कि हम लोग ट्रैक पर चल रहे हैं, अभी भी कहीं ना कहीं ग्रोथ ट्रैक पर चल रही है और जो गिरावट आ रही है, महंगाई जो है वो थोड़ी सी अस्थिर है, अस्थायी टाइप की महंगाई है, या जो भी दुनिया में जो चीज़ें ब्याज दर बढ़ रही हैं वो सब टेम्परेरी प्रकार का है, इससे भारत के निवेश पर कोई असर नहीं पड़ने वाला। यानी सरकार बता रही है कि कोई असर नहीं पड़ेगा आपको, ठीक है। तो आ, उनका मानना है कि हम देखें जो तेल का मूल्य, सरकार ये कह रही है, आप कह रहे हैं ऑयल प्राइस बढ़ गया, तो ऑयल प्राइस जितना था मतलब हमारे यहाँ पहले क्वार्टर में या दूसरे क्वार्टर में, उससे तो कमी चल रहा है अभी यहाँ पर कहीं ना कहीं। तो हमारा जो तेल का मूल्य है अभी छः महीने पहले चल रहा है उससे कम चल रहा है, तो अच्छी बात सरकार मान रही है कि कोई समस्या नहीं है। हाँ, विदेशी व्यापार थोड़ा कम हुआ है, विदेशी व्यापार थोड़ा कम हुआ है, कमज़ोर पड़ा है, हमारा निर्यात थोड़ा कमज़ोर पड़ा है और भारत में घरेलू मांग भी कम हो गई है। जी हाँ, तो भारत में घरेलू मांग कम हुई है, सरकार मान रही है घरेलू मांग कम हुई है, निर्यात कम हुआ है, कुल मिलाकर डिमांड कम हो गई, कुल मिलाकर अपनी डिमांड कम हो गई, चिंता का विषय है यहाँ पर, क्योंकि निवेश नहीं आएगा, डिमांड भी कम हो गई है, तो अल्टीमेटली उत्पादन नहीं होगा, रोजगार पैदा नहीं होंगे, यानी कहीं ना कहीं हमें थोड़ा काम करना होगा इस बारे में। इसके अलावा कोई जानकारी इसमें ज़्यादा दी नहीं है आर्टिकल के अंदर दोस्तों। तो समरी कर दूं मैं आपके संग इस आर्टिकल की, एक अच्छे कुछ पॉइंट्स बता दूं मैं आपको यहाँ पर लिखने के लिए, समझने के लिए कि इस समय ग्लोबल इकोनॉमी कहाँ खड़ी है दोस्तों, भारत की अर्थव्यवस्था कहाँ खड़ी है। तो भारत में हम देखें डिमांड स्केल पर, क्या डिमांड भारत में आ रही है? घरेलू स्तर की डिमांड देखें तो घरेलू स्तर पर या डोमेस्टिक डिमांड की बात करें कम है। कारण क्या है इसके पीछे? इसके पीछे महंगाई एक कारण है, इन्फ्लेशन है, लोग सामान नहीं खरीद पा रहे हैं अपने आप में, ये एक बड़ा कारण है। या फिर डोमेस्टिक डिमांड ना होने के पीछे कारण है लोगों की आय नहीं है, रोजगार कम है हमारे यहाँ पर, महंगाई ज़्यादा है। ग्लोबल डिमांड, चूंकि ग्लोबल डिमांड आती है एक्सपोर्ट के ज़रिए, एक्सपोर्ट हमारे यहाँ कम हो रहे हैं। कम क्यों हो रहे हैं? क्योंकि ग्लोबल रिसेशन एक प्रकार से दिखने में आ रहा है, ग्लोबल मंदी चल रही है, ग्लोबल इन्फ्लेशन चल रहा है, तो इससे कहीं ना कहीं हमारे निर्यातों की मांग कम हुई है, डिमांड कम हो रही है अल्टीमेटली।
ठीक है, इन्वेस्टमेंट की बात करें, निवेश कर बात करें, निवेश कैसा चल रहा है, तो सरकार खुद मानती है कि विदेशी निवेश इस समय नहीं आ रहा, विदेशी निवेश इस समय नहीं आ रहा क्योंकि यील्ड बढ़ गई है, तो विदेशी निवेश इससे नहीं आएगा कहीं ना कहीं। आ, इसके अलावा निवेश यहाँ पर सरकार करना चाहेगी, सरकार नहीं करेगी। सरकार को राजकोषीय घाटा अपना कम करना ऑलरेडी साढ़े छः परसेंट चल रहा है, तो फिस्कल डेफिसिट ज़्यादा है सरकार का, उसे कम करना चाहती है, दैट्स वाई सरकार को अपना खर्च कम करना होगा, सरकार निवेश नहीं करेगी। प्राइवेट इन्वेस्टमेंट होगा क्या? तो प्राइवेट ये देखिएगा कि डिमांड नहीं है, जब देश के अंदर मांग नहीं है तो वो भी निवेश नहीं करेगा, तो अल्टीमेटली निवेश भी नीचे जा सकता है। इसके अलावा जो ग्लोबल चीज़ें, जो पॉजिटिव साइड हमारे पास, वो यही है कि इस समय है कि हमारे बेसिक फाउंडेशन अच्छे, सरकार जो बता रही है जनाब हमारा बेसिक फाउंडेशन काफ़ी अच्छा है, हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा समस्या नहीं है, अस्थिरता का दौर गुजर जाएगा ऐसा सरकार मान रही है। लेकिन मेरे लिए डिमांड और इन्वेस्टमेंट का कम होना, मांग और निवेश का कम होना एक चिंता का विषय है। डिमांड भी कम हो रही है, मांग निवेश भी कम हो रहा है, तो कंसर्न है ग्लोबल इकोनॉमी को देखते हुए, लेकिन सरकार मान रही है सब ठीक है, कोई समस्या नहीं है। उम्मीद कर रहा हूँ आर्टिकल क्लियर होगा दोस्तों आपके लिए। ये क्या ये आर्टिकल क्लियर हुआ है? मैं आगे बढ़ सकता हूँ यहाँ से? क्या मैं आगे बढ़ सकता हूँ दोस्तों यहाँ से? जी सर, आइए। क्या भारत तैयार है ओलंपिक गेम्स का आयोजन कराने के लिए दोस्तों? क्या भारत तैयार है ओलंपिक गेम्स का आयोजन कराने के लिए? तो यहाँ पर The Hindu के जो एंकर थे, उन्होंने पत्रकारों से सवाल पूछा, दो तीन लोगों से बात करी उन्होंने, उस पर उन्होंने तैयार किया है। सर इसमें इन्फ्लेटेड टैक्स रेट शामिल कर सकते हैं? नहीं करूँगा दोस्त, मैं उस पर नहीं जाऊँगा ज़्यादा क्योंकि कोई रीज़न नहीं होगा यहाँ पर। ठीक है, ओलंपिक गेम्स क्या भारत आयोजित करा सकता है, क्या भारत तैयार है? तो यहाँ पर पीएम साहब ने कुछ दिनों पहले कहा कि भारत प्रयास करेगा कि 2036 के ओलंपिक भारत में आयोजित किए जाएं। अच्छी बात है सर, ऐसा हम प्रयास करेंगे। ठीक है, तो ये लगातार सपना रहा है भारत के स्पोर्ट्स ऑफिशियल्स का, सरकारों का कि ओलंपिक कराए जाएं भारत के अंदर। ठीक है, तो कहीं ना कहीं ये भारत की जियोपॉलिटिकल पावर को दिखाएगा, हमारे विकास को दिखाएगा, हमारी सॉफ्ट पावर को दिखाएगा, स्पोर्टिंग नेशन को दिखाएगा हमारे यहाँ पर, यदि ऐसा होता है तो। लेकिन क्या इंडिया तैयार है ओलंपिक कराने के लिए, बात यहाँ पर आती है। तो यहाँ पर राइटर कई सवाल पूछता है अपने अपने गेस्ट से। आ, क्या ओलंपिक हम बात करें यहाँ पर, why is the prestige issue to nation to host the game, आखिर क्या प्रेस्टीज है इसके अंदर? तो बहुत सीधी बात है यार, मतलब कुछ पॉइंट बताऊँ मैं ओलंपिक कराने के फ़ायदे। अगर मैं आपसे कहूँ कि ओलंपिक कराने के फ़ायदे क्या हो सकते हैं किसी देश को, तो समरी करूँ मैं आपके लिए यहाँ पर कि कोई देश ओलंपिक कराता है तो इसके फ़ायदे क्या हो सकते हैं।
तो बेनिफिट साइड या पॉजिटिव साइड ये होता है यहाँ पर कि उस देश में एक अच्छी बात होती है, स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार हो जाता है, स्पोर्ट्स की खेल अवसंरचना तैयार हो जाती है उस देश के अंदर, याद रखिएगा हमेशा अवसंरचना तैयार होती है। दूसरी बात है स्पोर्ट्स प्लेयर तैयार होते हैं वहाँ पर, एज अ खिलाड़ी वहाँ तैयार होते हैं, क्योंकि आपको खेलने का मौका मिलता है, ग्लोबल कंपटीशन में खेलने का मौका मिलता है, तो आप तैयार होते हैं, तो स्पोर्ट्स पर्सनैलिटी, स्पोर्ट्स प्लेयर तैयार होते हैं हमारे पास। इसके अलावा ये अपने आप में सॉफ्ट पावर का इशू है, जिस जहाँ पर होती है ये गेम वहाँ उसकी चर्चा दुनिया भर में होती है, सॉफ्ट पावर दिखती है कहीं ना कहीं उसकी यहाँ पर। आ, एक प्रकार से किसी भी देश में स्पोर्ट्स होना ये आ, उसकी प्रेस्टीज, उसकी गर्व की बात होती है उसके लिए। इंटरनेशनल फोरम में वो दिखा सकता है कि उसका डेवलपमेंट का लेवल क्या है, तो कहीं ना कहीं ये डेवलपमेंट या मैं कह सकता हूँ एक प्रकार से विकास को दिखाती है दुनिया को उसके। इसके अलावा दुनिया में या दोस्तों ओलंपिक का फ़ायदा क्या होता है? ओलंपिक का फ़ायदा ये होता है कहीं ना कहीं कि अपने आप में टूरिज्म या बाकी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को फ़ायदा मिलता है कई बार से, इससे जुड़ी हुई बाकी इकोनॉमिक जो एक्टिविटी है, आर्थिक गतिविधियां हैं, उनको फ़ायदा मिलता है इससे, ओलंपिक के आयोजन कराने से। इसके अलावा दोस्तों हम बात करें ओलंपिक में या ओलंपिक का आयोजन कराने से और क्या फ़ायदा हो सकता है। एक फ़ायदा ये भी है अपने आप में कि देश में ना एक एक टीम वर्क होता है, देश में एक स्पोर्टिंग स्पोर्टिंग स्पिरिट आती है अपने आप में, टीम भावना आती है अपने आप में। या मतलब ओलंपिक कराना कि सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट या फिर हम कहें यहाँ पर स्पोर्ट्स अथॉरिटी जो होती होंगी या लोग इन्वॉल्व होंगे। अब सोचिए देश में जी ट्वेंटी हुआ, आपने नोटिस किया हो, जी ट्वेंटी हुआ, पूरे देश में मीटिंग हुई, हमारे यहाँ पर डेढ़ करोड़ लोगों ने पार्टिसिपेट किया जी ट्वेंटी के सफल आयोजन के लिए। पीपल्स पार्टिसिपेशन की बात की पीएम साहब ने। सोचिए ओलंपिक होगा तो क्या होगा अपने आप में, पूरा देश एक हो जाता है, पूरा देश में एक भावना, वर्ल्ड कप चल रहा है पूरे देश में तो पूरा देश फील करता है कुछ स्पोर्टिंग इवेंट हम लोग करा रहे हैं। तो वही बात यहाँ पर आती है, लोग इन्वॉल्व होते हैं, लोग पार्टिसिपेट करते हैं, दूसरों का गेम देखते हैं, कहीं ना कहीं टीम भावना आती है देश के अंदर, देश एक है हमारा यहाँ पर। ठीक है, चलिए तो कुछ पॉइंट्स हैं दोस्तों ओलंपिक कराने के फायदे हैं, लेकिन ओलंपिक कराने के सामने चुनौतियां क्या हैं भारत में, क्या चैलेंजेस हम फील कर रहे हैं, क्या चुनौतियां हैं भारत में ओलंपिक कराने के सामने, अगर मुझसे ये पूछा जाए तो चैलेंजेस की बात करें तो चैलेंजेस ऑफ कोर्स बहुत ज़्यादा पैसा लगेगा, लगभग 30 से 40 अरब डॉलर भारत को खर्च करना पड़ेगा, निवेश करना पड़ेगा, तभी ये ओलंपिक करा पाएंगे। बड़ा खर्चीला काम है दोस्तों। चैलेंज नंबर दो है दोस्तों, कहीं ना कहीं हमारी जो स्पोर्ट्स अथॉरिटी है, क्योंकि इंटरनेशनल ओलंपिक एसोसिएशन जो है ये आपके देश की नेशनल ओलंपिक कमेटी जो होती है उसे देता है मेजबानी, सरकारों को नहीं मिलती है, गवर्नमेंट नहीं करा सकती ओलंपिक, स्टेट गवर्नमेंट नहीं करा सकती ओलंपिक। ओलंपिक कौन कराता है? आपके देश की ओलंपिक कमेटी। ओलंपिक कमेटी के अधीन सारे फेडरेशन होते हैं, स्पोर्ट्स बॉडी होती हैं आपकी यहाँ पर, मुक्केबाजी संघ, बैडमिंटन संघ, आपका स्विमिंग आपका संघ या कुश्ती संघ, स्पोर्ट्स फेडरेशन होते हैं आपके। और हम जानते हैं स्पोर्ट्स फेडरेशन कैसे काम कर रहे हैं, कितने हाईली पॉलिटिकल बॉडीज बन चुके हैं अपने आप में, ये करप्ट बॉडी बन चुके हैं। आपके सामने देखा ही हमारे पहलवान बैठे हुए हैं धरने पर पिछले कई महीनों से, तो कहीं ना कहीं हम देख रहे हैं कितने करप्शन इसके अंदर है, चाहे वो बैडमिंटन संघ की बात करें या हम टेबल टेनिस संघ की बात करें, आरोप लगते हैं, गंभीर आरोप लगते हैं। तो ऐसे में आप जिनको आयोजन देना चाहते हैं, क्या इनमें समन्वय है? क्या ये बॉडीज इतनी रिस्पॉन्सिबल है कि संभाल पाए पूरे मामले को? जी हाँ दोस्तों, एक बड़ा इशू ये भी है। एक चैलेंज अपने आप में ये भी है दोस्तों कि जो इंफ्रा बनाते हैं उस इंफ्रा को क्या स्थायी बनाना चाहते हैं या अस्थायी बनाना चाहते हैं। बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है, राइटर ये उठा रहा है मुद्दे में बार बार जगह पर इस आर्टिकल के अंदर। जैसे एग्जांपल देखें, उन्नीस सौ बयासी में हमने एशियाई गेम्स कराए दोस्तों, एशियन गेम्स हमने कराए थे, भारत में हुए थे उन्नीस सौ बयासी के, जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में दिल्ली में वहाँ हुए थे दोस्तों ये गेम, ठीक है। उस गेम के बाद आज तक वो स्टेडियम बना के रखा गया, उसके ट्रैक्स को बना के रखा गया वहाँ पर, वहाँ पूरी सुविधाएं बना के रखी गई और बाहर से ताला लगा रहता है उसके बाहर। मतलब आपने इतना बड़ा स्टेडियम बना दिया, परमानेंट बॉडी बना दी, उसको संभालने में लाखों रुपए खर्च हो जाते हैं आपके, और खिलाड़ी उसका यूज नहीं कर पाते हैं। तो बड़ा अच्छे राइटर यहाँ पर एक बात कह रहा है, बड़ा इंटरेस्टिंग बात राइटर बता रहा है हमको यहाँ पर, बड़ा इंटरेस्टिंग बात वो कह रहा है। आ, आ, एक राइटर जो बता रहा है यहाँ पर कि एक बार खेल मंत्री थे देश के, उन्होंने कहा था कि Nehru stadium should be locked, इसे लॉक कर देना चाहिए, otherwise the track will get get spoil. यानी जो ट्रैक है, जो रनिंग ट्रैक है, एथलेटिक ट्रैक है, इसमें वो खराब हो जाएंगे लॉक नहीं किया गया तो। फाइनली विदाउट एनीवन रनिंग, कोई दौड़ा भी नहीं इस पर और ट्रैक खराब हो गए। क्यों? क्योंकि वो बंद रहा काफी लंबे समय तक, मेंटेनेंस नहीं करा आपने, तो ताला लगा देंगे बाहर से, मेंटेन नहीं करेंगे इसको तो खराब तो होना ही है उसको। Maybe if people had run on it, अगर लोग दौड़ते यहाँ पर तो शायद ये जीवित रहता और लोग कुछ सीख पाते। तो हमें क्या चाहिए? हमें ऐसे स्टेडियम चाहिए जो वर्केबल हों। हमें क्या वो परमानेंट स्ट्रक्चर चाहिए? तो कई लोग मानते हैं टेम्परेरी स्ट्रक्चर की बात करते हैं, तो बनाइए जनाब, और उसके बाद डिसमेंटल कर दीजिए, बाकी स्पोर्ट्स को दे दीजिए, कुछ और काम कर दीजिए, वहाँ अस्पताल बना दीजिए, कुछ भी कर दीजिए, टेम्परेरी बनाइए और after the game they can be use for community. जी हाँ, समुदाय को दे दिए जाए, ना कि परमानेंट स्ट्रक्चर बना के रखा जाए। तो एक चैलेंज क्या है, आप जो इंफ्रा तैयार करोगे वो स्थायी रहेगा या अस्थायी होगा, इसके बारे में एक चर्चा रहेगी हमारे साथ, ठीक है। आ, इसके अलावा चैलेंजेस क्या है दोस्तों, और चैलेंजेस क्या है, वो है कोऑर्डिनेशन का, समन्वय का। दोस्तों आज हमारे देश में इवेंट होना है, अगर सेंट्रल गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट मिलकर काम करना चाहिए, क्या मिलकर काम कर पाएंगे ये गवर्नमेंट? क्या आपको लगता है कि स्टेट फेडरेशन या स्टेट जो स्पोर्ट्स फेडरेशन है वो नेशनल फेडरेशन मिलकर काम कर पाएंगे? तो एक क्वेश्चन है कि इस, इस समन्वय की कमी है कहीं ना कहीं हमारे यहाँ पर, तो निश्चित तौर पर मुश्किल होगी हमारे यहाँ पर। तो कुछ चैलेंजेस हैं, आइए बात करते हैं, आर्टिकल में चलते हैं आपको लेकर एक बार। आर्टिकल में क्या कह रहा है राइटर हमारा यहाँ पर, ठीक है। तो क्या हाँ अब बात करें दोस्तों, क्या क्या हमको यहाँ पर आ, क्यों कराए जाए देश में, तो सॉफ्ट पावर दिखती है, बताया मैंने आपको, सॉफ्ट पावर दिखती है देश की अपने आप में ये, ठीक है। आ, कहीं ना कहीं स्पोर्टिंग पावर दिखती है देश की अपने आप में, ये गर्व की बात होती है देश के लिए अपने आप में, ठीक है। और कहीं ना कहीं आ, लेकिन अगर आपने खराब आयोजन किया दोस्तों तो एक प्रकार से बुराई भी होगी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आपकी, तो दो मुखी तौर से तलवार हो गई अपने आप में ये कि हिट हो गया तो आपका सम्मान बढ़ेगा, अगर प्रोग्राम खराब हो गया तो आपके लिए मुश्किलें बढ़ेंगी, दुनिया में आपकी बदनामी हो सकती है दोस्तों, ठीक बात है ये।
अब राइटर एक सवाल पूछता है यहाँ पर कि ऐसी कौन सी चीजें हैं जो बिल्कुल नॉन निगोशिएबल है ओलंपिक कराने के लिए, इनमें तो कोई समझौता हो ही नहीं सकता। ऐसे कौन से फैक्ट हैं जिनमें इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी सुनेगी नहीं वो, और वो एक बड़ा फैक्ट है दोस्तों, ये जो आईओसी होती है ओलंपिक की मेजबानी किसको देती है? एनओसी को देती है। इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी जो है मेजबानी का अधिकार किसे देती है? राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी को, ना कि सरकारों को नहीं मिलती है। ये किसे मिलती है? एनओसी को मिलती है। एनओसी क्या होता है? राष्ट्रीय ओलंपिक कमेटी हमारे यहाँ पर है, ठीक बात है। तो सबसे जरूरी बात क्या है जो बिल्कुल अस्वीकार, बिल्कुल आप कह सकते हैं कोई चेंज नहीं होगा, वो है एनओसी का ट्रांसपेरेंट मजबूत होना बहुत जरूरी है। We need a strong NOC which talks in unison. जी हाँ, एक ऐसी संस्था चाहिए जो एक होकर बात करे। उसकी जो नेशनल ओलंपिक कमेटी है, स्टेट ओलंपिक कमेटीज है, स्पोर्ट्स फेडरेशन है, डिस्ट्रिक्ट फेडरेशन है, वो एक समान बात करें, उनमें समन्वय हो यहाँ पर। तो अगर एनओसी में समन्वय नहीं होगा, ओलंपिक कमेटी में समन्वय नहीं होगा, तो आप ओलंपिक खेल नहीं करा पाएंगे। मैंने कहा ये चैलेंज है अपने आप में, कोऑर्डिनेशन बड़ी कमी है इनके अंदर दोस्तों, ठीक है। सरकार तो बाद में आती है, सरकार को नहीं मिलती मेजबानी, मेजबानी मिलती है हमेशा एनओसी को यहाँ पर, ठीक है। तो एनओसी काम करेगी, सरकार के साथ मिलकर काम करेगी, एनओसी सबसे इंपॉर्टेंट बहुत दिया दोस्तों। चलिए कोई बात नहीं। आ, दूसरी बात यहाँ पर है अपने आप में कि आ, जन भागीदारी होना बहुत जरूरी है, इसके बिना ओलंपिक सफल नहीं हो सकते। आपको हजारों वॉलंटियर चाहिए यार, लाखों लोग चाहिए इस बड़े गेम को आयोजित कराने के लिए। सोचिएगा जी ट्वेंटी का आयोजन हमने छोटा सा इवेंट था, बीस देशों के राष्ट्राध्यक्ष आए थे यहाँ पर, उसके लिए डेढ़ लाख लोगों का पार्टिसिपेशन, डेढ़ करोड़ लोगों का पार्टिसिपेशन हुआ, तब वो सफल हो पाए। तो विदाउट पीपल्स पार्टिसिपेशन इतना काम या इतना बड़ा इवेंट आप नहीं करा सकते हैं। जी हाँ, तो यहाँ पर एनओसी मजबूत चाहिए देश में आपको, एक पीपल्स पार्टिसिपेशन चाहिए दोस्तों आपको यहाँ पर एक, ठीक है। आ, इसके अलावा आप बात करें यहाँ पर डिफरेंट प्रकार की सब, आ, कहना चाहिए, इसमें सामग्री शामिल होती है, कल्चर भी शामिल होता है, हेरिटेज भी शामिल होता है, आप कितना अच्छा होटल रेस्टोरेंट बनाते हैं वो शामिल होता है, इंफ्रा शामिल होता है, वित्त पैसा कहाँ से आएगा, सरकार क्या करेगी, स्पोर्ट्स बॉडीज क्या करेंगी, इनके बीच समन्वय होना, इनके बीच कोहेशन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो समन्वय होना बहुत ज़रूरी है दोस्तों। तीसरा पॉइंट हम लिख सकते हैं यहाँ पर, जो स्पोर्ट्स अथॉरिटी है, लोग हैं, अवसंरचना बनाने वाली कंपनियां हैं, जो होटल रेस्टोरेंट है, जो सांस्कृतिक मंत्रालय है, इनमें समन्वय होना बहुत ज़रूरी है। जैसे पेरिस ओलंपिक होने वाले अगले साल दोस्तों, नेक्स्ट ईयर पेरिस ओलंपिक 2024 में होंगे, तो पेरिस ओलंपिक हो रहे हैं, वहां पर ओलंपिक के हर आयोजन के साथ कल्चर कमेटी जुड़ी है कि कैसे वो पेरिस की सभ्यता को, पेरिस की संस्कृति को दुनिया तक पहुंचा पाए। तो कहीं ना कहीं ये इंपॉर्टेंट बातें, इनको नॉन निगोशिएबल है, अपने आप में मिलकर काम करना होगा, समन्वय करना होगा दोस्तों, ठीक है। समस्या बताई मैंने आपको क्या है दोस्तों, फेडरेशन जो है ये बहुत ज़्यादा खराब हालत में चल रहे हैं, इनको गवर्न बहुत ख़राब तरीके से किया जा रहा है, इनको नहीं मालूम कि टैलेंट को डेवलप कैसे करना है, टैलेंट प्रतिभाएं कैसे आगे आएंगे नहीं मालूम होता इनको यहाँ पर। आ, ये कहीं ना कहीं अपने आप में इनके पास फंड्स बहुत कम होते हैं, सरकारी फंड्स पर निर्भर रहते हैं कहीं ना कहीं यहाँ पर ये। तो इसके अलावा डोपिंग की शिकायत भी आती रहती है, इन, इन फेडरेशन के साथ डोपिंग की शिकायत आती रहती है दोस्तों। और उसके बाद अगर आप तीस चालीस हज़ार डॉलर पे खर्च कर रहे हैं तो जो स्ट्रक्चर बनेगा उसका क्या करेंगे, बड़ा चुनौती वो भी है अपने आप में। तो कहीं ना कहीं चुनौतियां हैं।
लेकिन आयोजन करना एक अच्छी बात होगी और इससे फ़ायदा देश को हो सकता है। ठीक है, चलिए दोस्तों, क्या हो पाएगा तैयार आर्टिकल हमारा, ये क्या आर्टिकल हो जाएगा तैयार दोस्तों, ये बताइए मुझे मुझे एक तीस सेकंड का ब्रेक। जी सर, क्लियर है, बहुत बढ़िया। ओके दोस्तों याद रखिए कल ना हम नाइन थर्टी मिलेंगे आपके साथ सुबह यूट्यूब पर और चर्चा करेंगे पी आई बी थ्री सिक्सटी की। आपको हो सके तो लाइव आने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। आइए एक आर्टिकल दोस्तों, मैं आर्टिकल क्या न्यूज़ सेंस कहूँगा मैं, लेकिन आर्टिकल टॉप में ही है। Cotton curse, tired of losses, farming giving cotton are large scale. ठीक है, ये एक मेंस का टॉपिक इकोनॉमिक अपना अच्छा जुड़ेगा आपके साथ यहाँ पर। आइए बात करते हैं, डाउन टू अर्थ में है दोस्तों ये। आज हिंदू में अच्छा आर्टिकल थे नहीं, अंसारी साहब का एक आर्टिकल था गाजा स्ट्रिप पर, तो मैं लगा लेने का है नहीं कुछ उसके अंदर बहुत ज़्यादा। ठीक है, ओलंपिक वाला आर्टिकल था, बताया मैंने आपको यहाँ पर। अमेरिका में रिपब्लिकन पार्टी का छोटा सा आर्टिकल था, मतलब अच्छा लगा नहीं देख के मुझे कुछ वहाँ पर। ठीक है, तो इसमें कुछ था नहीं दोस्तों बात करने के लिए। ठीक है, तो मुझे लगा कि चलो कहीं और से लेते हैं आर्टिकल अपने आज के। आइए कॉटन कर्स की बात करें दोस्तों, मामला क्या है, ये छोटा सा है, प्यारा सा एक, एक थीम है, बस वो समझ लो, ये थीम है, इसको आप थोड़ा समझ लेंगे तो अच्छा रहेगा आपके साथ। चलिए ओके, जस्ट मिनट, देखिए हो क्या रहा है, मैं आपको थीम समझा दूँ, थीम क्या है पूरे आर्टिकल की, यहाँ पे छोटा सा थीम है। पंजाब में, हरियाणा में और वेस्टर्न राजस्थान, गंगा नहर जो हनुमानगढ़ के इलाके हैं, जो जो वेस्टर्न इंदिरा गांधी कैनाल का इलाका है, वहाँ के आसपास की बात करें, वेस्टर्न राजस्थान की बात करें, राजस्थान वेस्टर्न राजस्थान भी नहीं, मतलब नॉर्थ वेस्टर्न राजस्थान कहूँगा अच्छा रहेगा, जो पंजाब से लगा हुआ बॉर्डर है उसका, वेस्टर्न राजस्थान का इंदिरा गांधी कैनाल है यहाँ पर, तो नॉर्थ वेस्ट राजस्थान कहते हैं, अच्छा रहेगा। क्या बोल रहे हैं सर स्टूडेंट? सर अपना सीए वाला लाइव होगा? हाँ वही मैं करूँगा, देखता हूँ ऑफलाइन करूँगा नहीं करूँगा कल। पीआईबी वही होगा अपना, Current Affairs वाला ही होगा लाइव शायद, ऑफलाइन क्लास को लाइव करेंगे अपनी।
ठीक है, ओके, सुन लीजिए आर्टिकल। देखिए यहाँ क्या हो रहा है दोस्तों, इस इलाकों में कपास की खेती हो रही थी लंबे समय से, कॉटन उगाया जा रहा है, बीटी कॉटन उगाते हैं लोग, बीटी कॉटन उगाते हैं लोग, ठीक है, यहाँ पर खेती होती है कपास की। पिछले कुछ सालों से पिंक वॉर्म, गुलाबी सुंडी बोलते हैं हिंदी में इसको, गुलाबी सुंडी, वॉर्म एक प्रकार का कीड़ा, वो हम बहुत देख रहे हैं यहाँ पर दोस्तों। पिंक वॉर्म खराब कर रहा है कपास को लगातार। कपास का 80 टू 90 परसेंट खेत खराब हो जाता है जब पिंक वॉर्म वहाँ पर फैलती, बीमारी फैलती है तो पूरा खराब हो जाता है, 80 टू 90 परसेंट कपास खराब हो जाता है। तो किसानों को नुकसान हो रहा है इस पिंक वॉर्म के कारण। इस पिंक वॉर्म के कारण दोस्तों फार्मर्स को नुकसान होता है, ठीक है, पहला एस्पेक्ट हो गया। फार्मर्स ग्रोथ नहीं कर पा रहे, निगेटिव में है फार्मर्स। फार्मर्स क्या कर रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं कि ऑल्टरनेट की ओर जाएं, इनके अब ऑल्टरनेट की ओर जाएं। ऑल्टरनेट क्या है इसका, कपास या कपास का ऑल्टरनेट क्या है उन इलाकों में, वो धान उगाना चाहेंगे, पैडी उगाना चाहेंगे दोस्तों, वहाँ पर वो वो धान उगाना चाहते हैं, या उनके पास संतरा उगाने की जगह भी है वहाँ पर, यानी बागवानी करना चाहते हैं, वो हॉर्टिकल्चर करना चाहते हैं, उसके लिए भी अच्छा बेल्ट है अपने आप में वो, तो बागवानी कर सकते हैं वो लोग। तो किसानों के पास ऑल्टरनेट है इसका कि भैया बागवानी प्लांटेशन कर लो या फिर पैडी उगा लो, धान उगा लो यहाँ पर। आ, इसको उगाने के पीछे कारण क्या है, तो समझते हैं कारण क्या है दोस्तों। ये दोनों ही अपने आप में पैसा अच्छा देती हैं, चाहे वो बागवानी फसलें हों, अच्छा पैसा मिलेगा, किसान जानते हैं फल सब्जी पैदा करेंगे अच्छा पैसा मिलेगा, या वो चावल पैदा करेंगे तो एमएसपी मिलेगा चावल के ऊपर उनको, तो कम से कम इनकी डिमांड है इन चीज़ों की, इसलिए किसान को पैदा करना चाहते हैं, कारण यह है यहाँ पर, ठीक है। अब लेकिन इसकी समस्या क्या है, इसका इशू क्या है इसके साथ, यदि वो ये पैदा करते हैं दोस्तों, इनके संग क्या चुनौतियां हैं। ये क्रॉप जो है ये वाटर इंटेंसिव क्रॉप है, जल गहन क्षेत्र, जल गहनता वाली फसलें हैं, चाहे बागवानी हो चाहे वो आपका चावल उगाना हो, ज़्यादा पानी की मांग करेंगे। पानी की मांग करेंगे मतलब क्या होगा दोस्तों, इनको ग्राउंड वाटर का प्रयोग करना पड़ेगा बड़े स्केल पर, या पर्यावरण को नुकसान पहुंचाना पड़ेगा बड़े स्केल पर दोस्तों। तो कहीं ना कहीं इसका असर क्या होगा, एनवायरनमेंट पर पड़ेगा, नेगेटिव असर पड़ेगा एनवायरनमेंट पर इसका, ठीक है। जल गहनता ज़्यादा, वाटर इंटेंसिटी ज़्यादा होती है तो तो यहाँ पर किसान भाई क्या चाहते हैं हमारे कि उन्हें अच्छे बीज दिए जाएं, उन्नत बीज दिए जाएं उनको यहाँ कहीं ना कहीं, जिससे वो इस प्रकार के पिंक वॉर्म से लड़ सकें, अच्छे बीज मिल जाए उनको यहाँ पर, या उनको कुल मिलाकर ना कपास का ही का खेती करना चाहते हैं लेकिन इसमें तकनीक लाई जाए जिससे वो नई तकनीकों का उपयोग करके इन बीमारियों से मुक्ति प्राप्त कर सके। तो अल्टीमेटली यहाँ पर जो पूरा राइटर का थीम यही है कि पंजाब हरियाणा में क्या हो रहा है, बीटी कॉटन की खेती छोड़कर किसान जा रहे हैं और वैकल्पिक फसलों की ओर। मुख्यतः वैकल्पिक उगाने वालों में चीज़ें धान या संतरे की खेती हो रही है यहाँ पर, और इसका सीधा असर क्या होगा, ये एनवायरनमेंट फ्रेंडली फसलें नहीं हैं, ये पर्यावरणीय रूप से मित्र फसलें नहीं हैं, इससे कहीं ना कहीं वाटर इंटेंसिटी बढ़ती है, वाटर इंटेंसिव क्रॉप है ये, जहाँ अधिक पानी का यूज़ होता है दोस्तों, जिससे ग्राउंड वाटर कम हो रहा है या लगातार हम देख रहे हैं पर्यावरण को नुकसान पहुँच रहा है। तो किसान चाहते हैं कि उन्हें अच्छे बीज दिए जाएं, एडवांस सीड दिए जाएं या साथ ही साथ उनको कपास की तकनीक दी जाए दोस्तों। ये किसानों की मांग है। इस पूरे आर्टिकल को पढ़ के समझ आना चाहिए आपको ये, ठीक है। एक बार देख लेते हैं दोस्तों हमारे यहाँ पर जो बात मैंने कही आपसे, तो यहाँ पर एक पिंक वॉर्म क्राइसिस आ गया दोस्तों, पिंक वॉर्म क्राइसिस आ गया अपने आप में, ठीक है। तो नॉर्थन जो कॉटन जोन है पंजाब, हरियाणा, वेस्टर्न राजस्थान का, वो खराब हो रहा है बड़े स्केल पर दोस्तों। तो किसान चाहते हैं ऑल्टरनेटिव की हो जाए, ऑल्टरनेटिव क्या है अपने आप में, धान है दोस्तों या बागवानी उत्पादन कर सकते हैं किसान। अब इसका नुकसान क्या है, पर्यावरणीय संकट आएगा दोस्तों, क्योंकि ये वाटर इंटेंसिव क्रॉप है, जल सघन अपने आप में फसलें हैं दोस्तों, ठीक है। और कहीं ना कहीं किसानों का आवश्यकता क्या है, सस्टेनेबल फार्मिंग प्रैक्टिस। जी हाँ, सतत खेती करनी सीखना होगा इनको यहाँ पर, और उसके लिए तकनीकी विकास चाहिए, उसके लिए कहीं ना कहीं हमको यहाँ पर अच्छे बीज चाहिए, तभी हम ये काम कर पाएंगे। तो छोटी सी बात दोस्तों, उम्मीद कर रहा हूँ आर्टिकल क्लियर होगा आपके लिए यहाँ पर ये। तो छोटी सी सोच है कि किस प्रकार बदलाव हो सकता है। तो कई बार ये क्वेश्चन आता है कि कई बार एग्रीकल्चर क्रॉप को कैसे आप स्विच करा रहे हैं। आप सोच रहे हैं कि पैटर्न बदल रहा है, क्रॉप पैटर्न बदल रहा है, कि ये लोग कपास पैदा कर रहे थे, आज सडनली ये लोग चावल पैदा करने आ गए दोस्तों। क्यों? क्योंकि कपास पैदा करने या चावल पैदा करने की बात करें तो एमएसपी मिलता है चावल के ऊपर, तो किसानों को गारंटी है कहीं ना कहीं। तो एक क्वेश्चन हमेशा पूछता है कि किस प्रकार जो इनपुट्स होते हैं कई बार, या जो गारंटी स्कीम्स होती हैं, सरकार जहां पर गारंटी दे रही है वो हमारे यहाँ क्रॉप पैटर्न को चेंज करता है। ये क्वेश्चन आया था मेंस 2019 में, क्या सब्सिडी क्रॉप पैटर्न को चेंज करती है? जी हाँ, बिल्कुल करती है। जिसमें सब्सिडी ज़्यादा मिलती है किसान को ज़्यादा फायदा मिलता है, वो उसको ज़्यादा उत्पादन करता है, और जहाँ पर उसका चैलेंज ज़्यादा है, उनको नुकसान हो रहा है, तो कहीं ना कहीं उनको कम करता है या ख़त्म कर देता है दोस्तों, ठीक है। तो छोटा सा आर्टिकल क्लियर हुआ हम लोगों को। क्या मैं आगे बढ़ सकता हूँ यहाँ से? क्या मैं आगे बढ़ सकता हूँ दोस्तों यहाँ से? सभी लोग जल्दी बताइए। जी सर, ओके। अगला आर्टिकल दोस्तों हमारे पास है, अमेरिका के राष्ट्रपति क्या सोच रहे हैं इस समय, समझिएगा, ठीक है। बड़ा इंटरेस्टिंग आर्टिकल दोस्तों ना। आ, यहाँ पर अब देखिए, पिछले दो सालों में चीन का बढ़ता एग्रेशन हो, यूक्रेन समस्या को देखिए या अभी इजराइल हमास समस्या को देखिए, ऐसी कोई भी समस्या पिछले कुछ दिनों में चीन ताइवान पर अटैक करना चाहता है वो हमें दिख रहा है एक प्रकार से, यूक्रेन पर रशिया अटैक कर रहा है वो दिख रहा है, इसराइल हमास की लड़ाई हो गई वो दिख रहा है हमको यहाँ पर। और अमेरिका क्या कर रहा है, अमेरिका इन संकटों का फायदा उठा रहा है। जी हाँ, तो अमेरिका की विदेश नीति में इन संकटों का फायदा उठा के देखा जा रहा है। आइए दोस्तों बात करते हैं जरा, आइए बात करते हैं। अमेरिका कई मल्टीपल फ्रंट पर लड़ रहा है इस समय, तो कौन कौन से फ्रंट फ्रंट है देखते हैं, कौन कौन फ्रंट है दोस्तों।
तो एक प्रकार से समझेंगे दुनिया में खतरा अमेरिका की चुनौतियां क्या हैं इस समय कि रशिया, चीन, ईरान का क्या हो रहा है, अपने आप में एक एक कोलैबोरेशन बना रहे हैं लोग कहीं ना कहीं, और इससे क्या हो गया अमेरिका के लिए कई जगह खतरा पैदा हो गया। अब रशिया अटैक कर रहा है यूक्रेन पर, यहाँ एक चल एक अकाउंट खोलना पड़ेगा अमेरिका को अपना। इधर यहाँ पर इसराइल हमास का हो गया तो यहाँ पर कुछ ना कुछ समस्या हो गई, या उसको लगता है कि नहीं ईरान कुछ एरिया मुश्किल करेगा गल्फ कंट्रीज में तो उनको सिक्योर करना है, या चाइना ताइवान पे करेगा तो ताइवान को सिक्योर करना है। कुल मिलाकर क्या हुआ है, अमेरिका को एक साथ कई फ्रंट पर लड़ना पड़ रहा है। एक तो ये समस्या हो गई, लेकिन वहीं दूसरी ओर अमेरिका की समस्या क्या है इस समय अमेरिका के राष्ट्रपति की, कि जो डोमेस्टिक डिमांड है, घर की उनकी मांग है वहां पर कि भाई ज़्यादा खर्च मत करो दुनिया में बाकी जगहों पे वॉर में जाकर। जी हाँ, कि अब जा रहे हैं वियतनाम लड़ने के लिए, जा रहे हैं इराक में लड़ने के लिए, अफगानिस्तान में, वहाँ खर्च नहीं होना चाहिए पैसा आपका। तो एक तरफ तो अमेरिका की मुश्किलें बढ़ रही हैं कई फ्रंट पर, और दूसरी तरफ अमेरिका खर्च भी नहीं कर सकता वॉर के ऊपर, खर्च नहीं कर सकता विदेशी ज़मीन पर लड़ने वाले वॉर के ऊपर। तो अमेरिका जनता नाराज़ होती है, पैसा कहाँ खर्च कर रहे हैं आप इससे। ठीक है, सही बात है, ये बिगड़ गया पूरा चार्ट, कोई बात नहीं यार, बड़ा प्यारा बनाया था मैंने इसको। आ, क्या करें, समझाया तो मैं क्या क्या है दोस्तों, या मैं ऐसे लिखा हुआ दिखा दूँ आपको, अच्छा रहेगा। आ, अमेरिका ने चुनौती के बाद भी कुछ सफलता मिली अमेरिका को, समझिएगा। यूक्रेन अटैक का फायदा अमेरिका को क्या हुआ, जैसे यूक्रेन का अटैक हुआ दोस्तों, नाटो का विस्तार हो गया और ईयू अमेरिका के पास आ गया। अब तक ईयू अलग दिख रहा था ना, अमेरिका चीन के साथ जाता दिख रहा था, कहीं ना कहीं रूस के संग जाता दिख रहा था। जैसे ही वॉर हुआ रशिया का ये, इससे अमेरिका को फायदा क्या हुआ, ईयू अमेरिका के और करीब आ गया और नाटो का विस्तार हो गया अमेरिका के लिए, तो ये अमेरिका को फायदा हुआ दोस्तों। ठीक है, वहीं हम देखें जापान का डिफेंस बजट बढ़ गया, तो अमेरिका की अच्छी बात है, उसका दोस्त अपना डिफेंस बजट बढ़ा रहा है। जापान ने डिफेंस पॉलिसी भी जारी की लास्ट ईयर अपनी, वो भी देखा हम लोगों ने, तो जापान का डिफेंस बजट बढ़ रहा है। जापान और साउथ कोरिया एक साथ आ गए हैं, हमको ये भी दिखता है कहीं ना कहीं दोनों दुश्मन हुआ करते थे, लेकिन अब दोनों देश एक साथ आ रहे हैं डिफेंस के मुद्दों पर। फिलीपींस के साथ संबंध अच्छे हो गए, यहाँ पर अमेरिका के सहयोग कर रहा है फिलीपींस को। वियतनाम के संग स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप करे, सोचिए एक समय वियतनाम से लड़ता था अमेरिका, अमेरिका वियतनाम से लड़ता था एक समय, और आज वियतनाम का सबसे अच्छे दोस्तों में आ गया है, स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप कर ली उसने। आकुस बना लिया दोस्तों, अब वो देखिए उसने हाल में अमेरिका ने क्वाड बनाया भारत के साथ मिलकर, उसने यहाँ पर ताइवान को मिलिट्री सपोर्ट कर रहा है। कुल मिलाकर अमेरिका जो चुनौती अमेरिका में है इस समय, अमेरिकन को कैश कर रहा है और कहीं ना कहीं चुनौतियों से लड़ने के लिए अमेरिका बड़े स्केल पर प्रयास करता हुआ हमको यहाँ पर दिख रहा है। या कुल मिलाकर जो चुनौतियां हैं उसने अमेरिका के लिए कई और फायदे पैदा किए हैं, और वॉर हो रहा है कहीं तो अमेरिका को फायदा मिला है इस वॉर का यहाँ पर। ठीक है, तो कुल मिलाकर अमेरिका में चुनौती यही है, एक तरफ तो घर में मांग होती है पैसा बाहर ना खर्च करो, अब अमेरिका बाहर खर्च नहीं करेगा तो उसकी ग्लोबल कहना चाहिए उसकी जो पहचान है, जो उसकी चौधराहट है वो कम हो जाएगी कहीं ना कहीं, तो अमेरिका को पैसा भी खर्च करना पड़ता है बाहर यहाँ पर।
तो यहाँ पर राइटर लास्ट में कहता है, एक बात कहता है राइटर यहाँ पर जनाब, अमेरिका की समस्या क्या है? डोमेस्टिक डिमांड कहती है भैया कि अलग रहो, कोई पंगा नहीं करना बाहर जाके, हमें क्या करना बाहर की लड़ाई हम क्यों लड़े। दूसरी तरफ अगर आपको चौधरी बने रहना है तो दुनिया के मामलों में दखल अंदाजी करनी पड़ेगी दोस्तों, बहुत सीधी बात है। तो अमेरिका की दुविधा या अमेरिका के राष्ट्रपति की दुविधा हमेशा ये रही है और ये वर्तमान राष्ट्रपति भी बैलेंस करने में सफल रहे हैं। यानी कहीं ना कहीं क्या जनता कहती है कि विदेशी मामलों में हस्तक्षेप नहीं करेंगे, दुनिया की मांग होती है कि अमेरिका इंटरवीन करे, अमेरिका हस्तक्षेप करे और कहीं ना कहीं मामले को सुलझाए यहाँ पर। तो एक प्रकार से वही बात है, अमेरिका किसकी शान है, तो अमेरिका बैलेंस बना के चलता है अब तक, यहाँ पर बैलेंस बना के चलता है अमेरिका, लेकिन आवश्यकता है कि क्लियर करना पड़ेगा अमेरिका को। चुनौतियां हैं कि चुनाव आने वाले हैं और चुनौतियां कई स्तर पर उसके सामने आ चुकी हैं, चीन का, यूक्रेन का, या फिर उसके नॉर्थ कोरिया की बात करें, चाइना, अमेरिका में कई चुनौतियां इस समय दिख रही हैं हमको यहाँ पर। ठीक है दोस्तों, क्या बात समझ में आ रही है आपको यहाँ पर ये? चलिए, क्या बात समझ में आई दोस्तों मेरी आपको? ये क्लियर हुआ टॉपिक छोटा सा? तो अमेरिका के चैलेंजेस क्या है, अमेरिका की चुनौतियां क्या है? चैलेंजेस है कि डोमेस्टिक बात माने या विदेशी बात माने। तो सक्सेस क्या है बताया मैं, यूरोप का, यूरोप का विस्तार, यूरोप जुड़ गया, नाटो का विस्तार हो गया, जापान का डिफेंस बजट बढ़ गया दोस्तों, साउथ कोरिया और जापान में संबंध अच्छे हो गए कहीं ना कहीं, फिलीपींस का समझौता हो गया यहाँ पर, या फिर हम देखते हैं वियतनाम समझौता हो गया यहाँ पर, आकुस बन गया यहाँ पर कहीं ना कहीं दोस्तों हमने देखा वो क्वाड बन गया भारत के साथ मिलकर इसका, या कहीं ताइवान को सपोर्ट भी कर रहा है बड़े इसके लिए, सारे पॉइंट जोड़ सकते हैं अपने आंसर के अंदर हम लोग यहाँ पर। क्या टॉपिक तैयार हो पाएगा दोस्तों ये? क्या सर सुपर पावर होने का ये मतलब है कि हर जगह इंटरवीन करें? पता क्या चलेगा ना यार, मेरे मोहल्ले मान लो लड़ाई हो रही है, ठीक है, दो छोटे छोटे लोग लड़ रहे हैं, मैं मोहल्ले का चौधरी हूँ, मैं जाके उनके बीच नहीं बैठूंगा, चौधराहट नहीं दिखाऊंगा, तो मुझे कौन जानेगा ना। मेरी पहचान भी यही है कि मैं मामले निपटा देता हूँ देशों के। अगर हर कोई अपने तरीके से काम करने लगेगा तो कौन पूछेगा उस, उस मोहल्ले की गुंडे को ना। तो पहचानना ज़रूरी है यहाँ पर, हर जगह जाके चौधराहट करना ज़रूरी है। कोई ना झगड़े तो झगड़ा कराओ पहले उन लोगों के बीच, फिर सुलझाने जाओ वहाँ पर, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आगे चलें आपके साथ हम लोग, आगे चलेंगे जल्दी से। याद रखिए कल सुबह साढ़े नौ बजे अपना पीआईबी सेशन होगा, तो प्लीज़ लाइव रहिएगा आप लोग। चलिए अगला आर्टिकल दोस्तों हमारे पास है यहाँ पर, एक रिपोर्ट आई है, इन पर फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन ज़्यादा है, इसमें आर्टिकल वाला कम काम है। आज आर्टिकल में ज़्यादा मज़ेदार आर्टिकल थे भी नहीं आज बहुत ज़्यादा। एक रिपोर्ट आई है अमेरिका, या माफ़ कीजिएगा, ये यूएन की रिपोर्ट है, जो संस्था नाम है यूएन की, United Nation University Institute for Environment Human Society दोस्तों, सिक्योरिटी, ठीक है, एक संस्था है यूएनयू ईएचएस नाम की संस्था है दोस्तों, उसने एक रिपोर्ट जारी की है, ठीक है।
अब वो रिपोर्ट क्या है, इसका मानना है कि दुनिया में छह ऐसी समस्याएं यहाँ चल रही हैं, इंटरकनेक्टेड रिस्क टिपिंग पॉइंट दोस्तों। जी हाँ, ये छह समस्याएं ऐसी हैं, ये अपने रिस्क टिपिंग पॉइंट पे आ चुकी हैं। रिस्क टिपिंग पॉइंट क्या होता है दोस्तों, समझिएगा। रिस्क टिपिंग पॉइंट क्या होता है, ये एक ऐसा क्षण होता है किसी भी सामाजिक पर्यावरणीय सिस्टम का कि भैया वो ऑलरेडी काफ़ी रिस्क में है, मतलब कहते हैं ना, मतलब आप कह सकते हैं बिल्कुल एज पर आ गए, गिरने ही वाले हैं अब तो, बस ये गिरे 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 गिरे, अब गिरने ही वाले हैं, ठीक है। अब इसमें कोई भी एक्स्ट्रा कुछ आ गया अभी तो ये गिरना तय है इसका, यानी ऐसे बिल्कुल रिस्क पर आ गया ये कि एक ग्राम और रख दिया इसके ऊपर तो ये वजन ज़्यादा हो जाएगा इसका, उस टाइप का है दोस्तों अपने आप पे। तो यहाँ पर रिस्क टिपिंग पॉइंट क्या होता है दोस्तों, अपने आप में रिस्क टिपिंग पॉइंट क्या है दोस्तों, किसी भी सोशो इकोनॉमिक सिस्टम कोई है वो उसका वो जगह जहां पर थोड़ा भी और रिस्क डाला जाए तो कोलैप्स कर जाएगा, तो वो खत्म हो जाएगा। जैसे मैं कहूँ आपसे, मान लीजिए कोई नदी है या बांध वांध बना है, ठीक है, इसमें कितना पानी आ सकता है, एक टिपिंग पॉइंट तक पानी आएगा, ठीक है। अब थोड़ा सा बढ़ गया पानी तो पानी आना बाहर आना चालू हो जाएगा दोस्तों। तो वही बात होती है अपने आप में, होता है रिस्क टिपिंग पॉइंट, ठीक है। दुनिया में छह समस्या है, कौन कौन सी है दोस्तों? मास एक्सटिंक्शन, जैव विविधता खत्म हो रही है दुनिया के बड़े स्केल पर, जैव विविधता खत्म हो रही है, एक बड़ी समस्या दुनिया में ये है अपने आप में, ठीक है। आ, जल स्तर में गिरावट आ रही है दोस्तों, बड़ी समस्या ये है दुनिया में। दूसरी बड़ी समस्या ये है। तीसरा, ग्लेशियर पिघल रहे हैं हमारे, तीसरी समस्या दोस्तों ये है। अंतरिक्ष में कचरा बढ़ रहा है, ये समस्या है दोस्तों अपने आप में। आ, लगातार हीट बढ़ती जा रही है, हीट बढ़ना मतलब क्लाइमेट चेंज हो रहा है, अनबियरेबल हीट बढ़ रही है दोस्तों। और कहीं ना कहीं जो भविष्य है आ, उसको लेकर बहुत आ, सुविधा या सिक्योरिटी नहीं है, अनइंश्योरेबल फ्यूचर दोस्तों। जी हाँ, तो कहीं ना कहीं ये भविष्य जो है अपने आप में मुश्किलें कर सकता है, मुश्किलें हो सकती हैं हमारे यहाँ पर, व्हाट एवर। तो ये कुछ समस्याएं हमारे यहाँ पर है, एक एक करके बात कर लें आपके साथ दोस्तों, समस्याएं क्या क्या हैं। अगर मैं मास एक्सटिंक्शन की बात करूँ तो बड़ी जैव विविधता खत्म हो रही है, और जैव विविधता सब जुड़ी होती है, फूड चेन में जुड़ी है सब चीज़ें एक दूसरे के साथ, फूड चेन में जुड़ा है दोस्तों। यदि एक को नुकसान होता है, ये ट्रिगर कर सकती है बड़े स्केल पर अन्य प्रजातियों को। जी हाँ, मान लो एक प्रजाति दूसरी खा रही थी, दूसरी तीसरी खा रही थी, ये खत्म हो गई तो इसको खाना नहीं मिलेगा, ये इसको खाने वाला कोई नहीं होगा यहाँ पर, ये मरेगा, यही मरेगा कहीं ना कहीं। तो या कहीं ना कहीं अगर ये जो मास एक्सटिंक्शन है होता है एक प्रजाति के साथ, तो उस जंगल या उस इकोसिस्टम की सारी प्रजाति को नुकसान इससे हो सकता है, ठीक है। या फिर हम देखें ग्राउंड जब भूजल स्तर में गिरावट आ रही है, दुनिया के सैंतीस जो बड़े एक्वाफायर हैं, प्राकृतिक एक्वाफायर हैं, प्राकृतिक जल भराव के क्षेत्र हैं, उसमें से इक्कीस पॉल्यूटेड हो चुके हैं या खत्म हो चुके हैं दोस्तों। निश्चित तौर पर मुश्किल होगी। ग्लेशियर पिघल रहे हैं, ऐसा माना गया है कि साल इक्कीस सौ तक आते आते दुनिया के पचास परसेंट ग्लेशियर पिघल चुके होंगे, खत्म हो चुके होंगे। तो वो डेटा समस्या है। अंतरिक्ष कचरे की बात करें दोस्तों, तो चौंतीस हजार दो सौ साठ ऑब्जेक्ट घूम रहे हैं स्पेस के अंदर, चौंतीस हजार ऑब्जेक्ट घूम रहे हैं स्पेस के अंदर, जिसमें पच्चीस परसेंट वर्किंग सैटेलाइट है, वो सैटेलाइट है पच्चीस परसेंट, बाकी सेवेंटी फाइव परसेंट क्या है दोस्तों, वो कचरा है, वो स्क्रू प्रकार से स्पेस वेस्ट है, डेब्रिस है, वो स्क्रू बॉल्ट है दोस्तों, वो अलग चीज़ें जो कोई काम की नहीं है। तो ये टूटे सैटेलाइट हो सकते हैं, कोई जंक हो सकता है, वो घूम रहा हो यहाँ पर।
ये कचरा बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है दोस्तों। जी हाँ, बहुत तेज़ी से गबन करता है, नुकसान कर सकता है बाकी चीज़ों को अपने आप में। हीट बढ़ रही है तो टेम्परेचर और आर्द्रता बढ़ती जा रही है लगातार। हम देखें तो यहाँ पर लगातार पिछले कुछ सालों से क्लाइमेट चेंज के चलते हीट बढ़ रही है, ये मुश्किल अपने आप में। तो ये संस्था है दोस्तों, आपकी देखिए रहे हैं यहाँ पर संस्था का नाम, तो ये U N U E H S नाम की संस्था है जिसने ये रिपोर्ट जारी की है। सिक्स रिस्क टिपिंग पॉइंट कौन कौन से, उनकी चर्चा यहाँ पर की गई है दोस्तों। क्या हो पाएगा आर्टिकल हमारा? हो जाएगा दोस्तों छोटा सा आर्टिकल आपके साथ ये, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये एक चर्चा का विषय थे अपने पांच आर्टिकल आज के, इतना ही था आज के, इतना ही थे, ठीक है। तो यहाँ पर अपनी क्लास रोकेंगे दोस्तों। आ, बाकी याद रखिएगा आप जुड़ सकते हैं मेरे साथ हमारे अपनी ऐप पर। यहाँ पर आपके दो प्रोग्राम चल रहे हैं आपके लिए, दो प्रोग्राम दोस्तों, कौन कौन से प्रोग्राम जान लीजिए, जानना चाहते हैं तो दो प्रोग्राम इस समय ऐप पर आपके लिए लाइव चल रहे हैं। एक है Current Affairs डेली बेसिस, अपना डेली मॉर्निंग बैच होती है इसकी नाइन पी ए एम पर, तो डेली बैच है दोस्तों अपना ये Current Affairs का। इसमें आपको नोट्स मिलते हैं, वो सारी चीज़ें मिलती हैं आपको यहाँ पर, PDF मिलते हैं दोस्तों इसमें। तो डेली अपना क्लास होता है Current Affairs का डेली बेसिस पर, ये ये पूरा साल भर चलता रहता है ये, ठीक है। प्री कम मेंस का पूरी तैयारी होती है दोस्तों यहाँ पर। और एक है अपना यहाँ पर दोस्तों जो I W S का बैच है, आंसर राइटिंग का बैच है दोस्तों, उसका टाइम होता है सुबह ग्यारह बजे का, ठीक है। उसके कुछ डेमो क्लास डाल दी गई यूट्यूब पर, आप उनको देख सकते हैं। तो आने से पहले क्लास में क्या है पूरा प्रोग्राम समझ में आ जाएगा आपको, उससे आप ज्वाइन कर सकते हैं दोस्तों उसको भी। हमारा राइटिंग स्किल प्रोग्राम ये चलेगा आपका अक्टूबर से फरवरी 2024 तक, लगभग हम लोग छः से क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे क्लास के अंदर आपके साथ, ठीक है। तो ये दो पार्ट हैं दोस्तों आपके, दो प्रोग्राम चल रहे हैं इस समय आपके Current Affairs का और I W S. Join कर सकते हैं दोस्तों। ऐप अपनी कौन सी है, ये ऐप है अपनी यहाँ पर GS with Ashirwad app, वहाँ पर दो प्रोग्राम चल रहे हैं आपके, आ, दो पेड कोर्सेज हैं आपके लिए दोस्तों, ठीक है। तो ये I W S अपना कोर्स चालू हो चुका है दोस्तों, ज्वाइन करना चाहें कर सकते हैं, लेखन क्षमता के विकास के लिए यहाँ जुड़ सकते हैं मेरे साथ, ठीक है। चलिए दोस्तों अभी दीजिए मुझे आज्ञा, मुलाकात होगी आपके साथ सुबह साढ़े नौ बजे जब हम बात करेंगे पी आई बी पर। लाइक और शेयर करके जाइए, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। Thank you.